तो लगतार इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, सिर्फ हिजबुल्ला यह हमले नहीं कर रहा है, बलकि इस बार चार तरफ से इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, यह हमले कहां कहां से हो रहे हैं, एक बार इस्रेल हमला करता है, फिर हिजबुल्ला की तरफ से हमला होता है, और आप तो चौत चौतरफा हमले हो रहे हैं, कौन-कौन इस हमले में शामिल है, इसरेल किस तरह से जवाब दे रहा है, बाचित करने के लिए मयंक मेरे साथ चुड़काई है, मयंक अब बताया जा रहा है कि सिर्फ हेजबुल्ला की तरफ से ही हमले नहीं हो रहे हैं, जो हमले पीछे कुछ दिन अगर वह हम बताएं, तो देखिए उत्तर इसराइल पर लेवनन से हिजबुल्ला रॉकेट से हमले कर रहा है, तो आप अगर लेवनन वाला बॉर्डर देखे तो वहां से हिजबुल्ला की अटैक हो रहे हैं, अगर आप सेंट्रल इसराइल की बात करें, तो गाजा से हमास रॉकेट्स और मिझाल से हमले हो बताएं, तो देखिए यहां सेंट्रल इसराइल पर हमले हो रहे हैं, अगर हम नगशने इसराइल की बात करें तो लाल सागर से होंति उत्तर आप लादे फ्कत दो रॉकेट्स से इसराइल पर हमले और तीन तरफ भी साथिजुल्कर रहा है तो उत्तरपूरी वी इसराइल में सीरिया से हमले हो रहे हैं और सीरिया में जो इसलामिक रेस्टेंस है यह जो है लगातार इसराइल को निशाना बना रहा है तो आप देखिए यह पहला मौका है जब वो इसराइल मानो चारो तरफ से घर चुका है जो आप कह रही थी और जबर दस्थ हमले हो रहे है और निलु ऐसा कहा जा रहा है कि अभी देखिए गाजा से हमास ने जो है वो काफी सारे रॉकेट्स और ड्रोन से भी जो है वो इसराइल पर हमला किया है और इसी बीच में एक T-90 मिजाइल है यह कहते है कि T-90 मिजाइल जो हमास ने किया है और इसको तेल अवीव पे फायर किया गया और इसका एक वीडियो भी वकाइदा हमास ने जो है वो रिलीस किया है जिसमें यह मिजाइल गिर्ती दिख रही है उसी तरह एक बड़ी गौर करने वाली बात है कि जो पिछला हमला ही तरफ से हुआ इसराइल पे एक एर बेस वो एर बेस अनिलू जहां से फाइटर प्लेंस ने उडान भरी थी और फुआज शुकर जो है हिजबूला के जो कमांडर थे इनको इनके उपर जब अटैक किया गया इनको जब निशाना बनाया गया इनकी हत्या की गई तो जिस एर बेस का इस्तमाल किया गया उस एर बेस को हिजबूला ने निशाना बनाया है तो आप देखिए पिछले वीडियो में जो आपने कहा था कि एस्तमाल जो है वो रेकी के लिए हो रहा है जैसा हमने पिछली बार बात की थी तो बकाइदा हिजबूला ने इस्रेल के काई ठीकानों की रेकी की है और जो हम एक जो एक जीफ है हजबूला के इनका एक वीडियो भी जारी किया गया पिछला जो हमला हुआ है हिसपोला ने जो उसके बाद और उसमें निश्रल्ह ने ये निचान लेन पर ने कहा कि बढ़ा तो हमें लेना ही था जो समिकरन है वो बनाया रखना बहुत ज़ूरी था ऐस इसलिए जवाब देना जरूरी था और हमने नस्रलाह फुआज शुकर का बदला ले लिया इस तरह का वीडियो जो है लेकिन मैं सबसे बड़ी बात है इधर बदला लेने की बात हीजबुलाह हमास सभी की तरफ से की जा रहे हैं लेकिन अगर इसरेल की बात की जाए तो नितन्याहू कह रहे हैं कि देखिए अगर हम पर वार किया जाएगा तो हम भी नक्षा बदल कर रख देंगे लेबनान का और कहा ये जा रहा है कि जो हजबुलाह की तरफ से रॉकिट भी दागे गए या हमला किया गया इसरेएल पर वो रहाइशे राको से किया जा रहा है उनका कहना है कि रहाशे लाकों में अस्फताल, स्कूलों के पीछे चिफ कर ये सब को चो रहा है, हम नहीं चाहते कि वहां के लोग मारे जाए, लेकिन हम भी अपने आपको प्रोटक्ट करना चाहते हैं और कहीं न कहीं हमारी कोशिश यही है कि अगर हमें आप दुखसान जाएंगे तो हम भी आपको बक्षिए लेगा है, इस्राइल ने भी जबादस प्लटवार किया है और दो जगे इस समय इस्राइल का ग्राउंड उपरेशन पिछले 24 गंटे में हुआ है एक तो गाजा में इस्राइल की फोर्स ने बड़ा उपरेशन किया है और बताया जार की अगैं तो इस्राइल की ऺ्रणन के अंदर दाकिल हुई हैं क्योंकि अगर हमने जरुवत पड़ी तो हम लेंन के अंदर तक दाकिल हुजाएंगे, इस तरह एक pm एतनी तरफ हम अगर उन्हें इस बात की कानफरमेशन मिल जाती है मुसाद से कि उनके उपर किसी जानी होना रोकेट रोकेट री जाय मिजाय से, इसके पहले की सामने वाला दुश्मन हमला करें इस्रेयल उसकी उपर पहले से हमला कर देता है, तो देखें, यह जो हिजगुला ने अटैक किय उसका जबर्दस पलटवार जो है वो इसराइल की तरफ से किया गया है अब लेकिन देखना ये है कि अगले 24 गंटे में क्या जो प्रॉक्सीज है इरान की इनकी तरफ से किस तरह से जो है वो बात आगे बढ़ती है अचा नीलू एक बड़ी गौर करने वाली बात ये भी है य Hezbullah के पहुचे हैं ये किम जोंग इनोंने ये हिजबुल्ला की मदद के लिए खुलके सामने आगए है और कहा जा रहा है कि जो रॉकेट्स है हिसमें काफी सारे रॉकेट्स और ड्रोन जो है बलकि इसका इस्तमाल जो है वो अब इस्रेयल के खिलाफ भी हो रहा है और हिजबुला को ये rockets प्रोवाइट किये जा रहे है अचा एक गौर करने वाली बात निलू ये भी है कि आप देखें कि पिछले कुछ समय में किम जोंग की तरफ से नॉर्थ कोरिया की तरफ से में मल्टिबल रॉकेट्स टेस्टिंग की गई है इसका एक वीडियो भी एक दिन पहले ही सामने साहया है जिसने दिखाया जा रहा है कि कि स्पर्थ से मल्टिपल रॉकेट्स ऐहा है उसी तरह से जो है suicide drone आज कल देखे कि ये suicide drone जो है बहुत ज़ादा इनका इस इस युद्ध में खासों पर Middle East के जो हालात इस वक्त उसमें drone की भूमी का बहुत जादा है या यूदवर्ट F-35i उसके बारे में आप हमारे दर्शकों को बताई है यानि यहां पर हतियारों का प्रदर्शन भी जबरदस्त तरीके से आपके पास अगर यह हतियार है तो मेरे पास यह हतियार है इसकी होड भी यहां पर देखने को मिली है और जो अभी Hezbollah पर अटैक हुआ लिबनन के अंदर उसमें कहा बताया जा रहा है कि सौ से ज्यादा F-35 प्लेंस का इस्तमाल किया गया और यह प्लेंस की खास बात यह है इसमें इनमें एर एक वीडियो अभी इसरेल के तरफ से रिलीस किया गया जिसमें इस लिबनन के दौरान एक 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 फ़्टिफाइव इसमें रिफ्यूलिंग की गई अब यह है अब देखी यह अब देखी इसमें अब प्रकार का मेसेज था जो कि इस्रेल ने दिया अगर आप यह सोस्ते है कि आप इसरेल पर आप बदले में आप बच जाएं तो यह एक मेंटल गेम भी पूरे इलाके में चल रहा है कि कौन किसके पास कितने ज्यादा हतियार है कौन कितना एडवान्स है तो यह एक वीडियो था जो इसरायल की तरफ से रिलीस किया गया अब देखिए इसी कड़ी में जो यह ड्रोन्स है जो आप बता रहे हैं इसी यह ड्रोन्स जो है वो नौर्थ कोरिया, रूस, एरान जो है वो हिजब लाके में अवराल दिक्कत का सबब बने हुए है और दूसरी एक बड़ी चीज यह है कि यह कहा जा रहा है कि एरान ने अपनी प्रोक्सी जितनी है हुती, हमास, हिजब लाह इनको फ्रीहंट दे दिय रहा है कि फुआज शुक्र की जो हत्या हुई उसके बाद से बड़ा जबतस्त गुसा था नुसरल्ला और हिजब लाके थे उनमें, तो अब जो है इरान की तरफ से इनको फ्रीहंट दे दिया गया है कि आप जैसा चाहें वैसा इसरेल पर हमला कर सकते हैं, उसी का नतीज़ था कि ये जो पिछले दो दिन पहले जो इसरेल पे एक बहुत बड़े पैमाने पर हमला जो हुआ देखा गया है। सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो है जो है जो है जो है जो है जो है।